जै श्री राम प्यारे मित्रों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल श्री गुरू चरण पर दोस्तों आज के राशी फल कारिक्रम में आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ आज 1 ओक्टूबर 2021 दिन शुक्रवार है यह दैनिक राशी फल चंद ग्रह की गर्णा पर आधारित है राशी फल निकालते समय पंचांग की गर्णा और सटी खगोली विशलेशन किया जाता है हमारे इस दैनिक राशी फल में सभी 12 राश्यों का भविश फल बताया जाता है इस राशी फल की कारिकरम को देख कर आप डैनिक योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे इस राशी फल में आपके लिए नौकरी, व्यापार, लेन देन, परिवार और मित्रों के साथ संबंध, सेहत और दिन भर में होने वाली शुब अशुब घटनाओं का भविशिफल होता है यदि आप अपनी कुंडली का फ्री में विशलेशन करवा कर अपनी समस्या का समधान पाना चाहते हैं तो आप अपना जन्म डीटेल कॉमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें और अपनी समस्या का समधान पाएं आज का सूवचार जिन्दगी में किसी से अपनी तुलना मत करो जैसे चांद और सूरच की तुलना किसी से नहीं की जा सकती क्योंकि यह अपने समय पर ही चमकते हैं आप हमेशा इतने छोटे बनिये कि हर व्यक्ति आपके साथ बैठ सके और आप इतने बड़े बनिये कि आप जब उठे तो कोई बैठा ना रहे जी हाँ दोस्तों इन्हें विचारों के साथ सबसे पहले मेरी तरफ से जिनका आज बर्ज़री या अनिवर्सरी है उन सभी को बहुत-बहुत शुब काम ना आए और बधाई तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांखी विक्रमी संबद 2078 मास अश्विन पक्ष कृष्न पक्ष तिथी दश्मी वार शुक्रवार नक्षत्र पुष्या योग शिव राहु काल 10 बच के 41 एम से 12 बच के 10 पीम तक इस काल में कोई भी शुब कार नहीं किया जाता है अब जीत महुरत 11 बच के 47 एम से 12 बच के 34 पीम तक है दिशाजूल पश्चम यदि आप किसी कारण वश इस दिशा में आतरा कर रहे हैं तो जोई आराई खा कर घर से बाहर जाएं लापकारी होगा तो चलिए दोस्तों आज का राशी फर्द जान लेते हैं उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप अपने इश्ट देवी या इश्ट देवी का नाम कॉमेंट बॉक्स में अवश लिखे तो चलिए दोस्तों आप जान लेते हैं आज कर राशी फल शुरुआत करते हैं मेश राशी से ऐसे अवसरों को पकड़ने की कोशिश करें जो आपको सोचने और उसे अपने तरीके से दुबारा पेश करने का मौका दें आप इन्हें उसा के साथ कर भी पाएंगे और आपको आनंद भी आएगा घर में कुछ बदलाब होने ही हैं शायद आप अधिक एक आग्रता और अधिक बैतर अवसरों के लिए किसी नई जगा जाना चाहते हैं शुब अंक पाच शुब रंगहरा और फिरोजी उपाई घर में फूल पानी में पनपने वाले पौधे मनी प्लांट आदी मचली का अक्वेरियम उत्तर या पस्चिमो उत्तर चंदर की दिशा में रखने से फैमली में खुशिया आती हैं व्रिशब राशी आप आज उर्जा से भरे हैं और बहुत अच्छे मूड में भी हैं दोस्तों को पार्टी दे सकते हैं अपनी खुशी में खोकर आपका ध्यान भविश्य के खतरों से हट सकता है घबराए नहीं किसी आदमी से कोई नुकसान होने की आशंका नहीं है केवल आपका पेट अप भोजन करने के कारण खराब हो सकता है जिसे आपकी सेहत पर असर पर सकता है शुब अंक चार शुबरंग भूरा और सलेटी उपाए अपने बड़े भाई के विचारों का समान करने वा उनकी बात मानने से आर्थिक के सिथी में सुधार होगा मिथुन राशी आज आपकी कि इसमत आपके साथ है आप अपने समस्या को सुल्जा लेने की कुशलता से सब को अचरज में डाल देंगे सहकर्मी आपसे प्रभावित होंगे आपका आत्म विश्वास देखने लायक होगा और आपको एक नया काम मिलेगा खुश रहें और अपनों के साथ खुशी बाटें आज कोई दोस्त मिल सकता है दिन कुल मिलाकर मज़ेदार रहेगा शुब अंक दो शुब रंग सिलवर और सफेद उपाए तामे का पैसा और चांदी दूदवा चावल से धोकर जमीन में दबाएं चावल दूद घर के बाहर किसी पौधे में डालने से स्वास ते अच्छा रहेगा करकराशी आप उर्जा से भरे हैं और आशावादी सोच रखते हैं कुछ दिन पहले तक जो भी चीज़ें बिल्कुल व्यर्थ लग रही थी आज उतनी नहीं दिखेंगी आपके दृष्टी कोड की दृणता और जीवन सकती से आपको इस स्तिथी से निपटने में आपको सफलता जरूर मिलेगी शुब आंख छै शुबरंग पारदर्शी और गुलावी उपाए किसी दिकरी व्यक्ति को बक्षीज देने या भोजन तराने से प्रेम संबंधों में रिध्थी होगी सिंक राशी आज आपके लिए अच्छा दिन है आपका सुंदर व्यक्तित वर दूसरों को आकरशित करेगा आज आप कुछ भी करें सफलता मिलेगी आप काफी लोग प्री हैं आप सुरुजनातमन भी हैं और नर्म भी आपके इनी गुडों ने आपको इस मुकाम पर पहु आलिश या सर पर लगाना प्रेमी वा प्रेमिका से मिलने से पूर्व करने से प्रेम संबंद अच्छे रहेंगे खन्याराशी आज का दिन ग्रहों की स्तिथी के कारण उलजन में डालने वाला है आप किसी परिशान करने वाली समस्या के बारे में लगतार सोचते रहेंगे लेकिन केवल सोचते रहने से कुछ समधान हाथ ना लगेगा आप जैसा सोच रहे थे आज आपको उससे विपरीट सुचनाएं मिलेंगी जिसके कारण आपको अपने पहले से सोचे हुए में बदलाब करना पड़ेगा शुब अंक दो शुब रंग सिलवर और सफेद उपाए इस नान करने के बाद सफेद चंदन का तिलक मस्तक पर करने से आर्थिक पक्ष अच्छा रहेगा तुलाराशी आप आज कल पनात्मक रहेंगे कारस्थल की ओर से किसी अनिस्थान की यात्रा का मौका मिल सकता है आपकी रोमांटिक प्रविती उजागर होगी अपने आपको थोड़ी धील देने का दिन है लेकिन काम में व्यवहरिक्ता भी दिखानी होगी साथियों के साथ अच्छे मूड में रहेंगे अपनी मेल देख लें कोई महत्वपूर मेल आपकी प्रतिक्षा कर रही है शुब अंक पांच शुबरंगहरा और फिरोजी उपाए किसी जानवर को अकारण कष्ट ना दें और ना ही कभी जीवहत्या करें वह शाकाहार को अपनाने से प्रेम संबंद अच्छे रहेंगे दिन की शुरुवात अच्छी खबर से होगी आप काफी समय से जिस योजना पर काम कर रहे थे वह आज फली बूत होगी सहकर्मियों के साथ कहीं बाहर जा सकते हैं आपको अच्छा लगेगा आज वित्संबंधी कोई फैसला लेंगे जो भविश में लाबकारी साविध होगा आज किसी तीट की यात्रा भी कर सकते हैं शुब अंक साथ, शुब रंग क्रीम और सपेद उपाए घर में सफेद सुगंधित पुश्प लगाकर उनकी देख भाल करने से स्वास्थ अच्छा रहेगा धनू राशी मेहनत से काम करें और जम कर आनंद उठाएं आज पूरे दिन इसी सिध्धांत पर चलेंगे और ये उप्यूक्त भी है दिन की शुरुवात समाने होगी लेकिन अंत दोस्तों और परिवार के साथ जश्न से होगा आपकी लोगों को हसाने की छमता और खुश मिजाद स्वभाव बड़ी पार्टी की मेजमानी के लिए भी उप्यूक्त है शुब अंक चार शुबरंग भूरा और सलेटी उपाए चटाई का प्रयोग सोने के लिए करने से आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी मकर राशी किसी पुराने दोस्त या परिवार के साथ बाहर घूमने जाने या बातचीत का आनंद ले आपको अपने काम के लिए उनी तरीकों पर भरोसा करना चाहिए जो आपके लिए पिछले समय से लाबकारी रहे हैं आज कोई नया प्रयोग शुरू करना ठीक नहीं होगा अगर आप कोई नौकरी या कोई परियोजना हासल करने की कोशिश कर रहे हैं तो वह पारंपरिक तरीकों से ही कोशिश करें अपने विचारों और योजनाओं की अच्छे से मार्केटिंग करें सफलता जरूर मिलेगी शुब अंग चार शुब रंग भूरा और सलेटी उपाए बढ़ के पेड़ पर दूध चढ़ाएं और फिर गीली हुई मिट्टी से तिलक करें स्वास्त बढ़िया रहेगा कुंपराशी आज का मोड बदलता रहेगा आप खुद भी यह नहीं समझ पाएंगे कि आप ऐसा क्यों महसूस कर रहे हैं और इस स्थिथी को कैसे बदलें आपके इस प्रकार के वहवार से दोसरे भी उलज़न में रहेंगे फिर भी किसी भी स्थिथी में इमांदार बने रहें क्योंकि इसी से आपको अपने लक्ष पूरे करने में मदद मिलेगी आज सब चीजों को हलके में लें और खुद को बस निरिक्षक की भूमिका तक सीमित रखें शुब अंक एक शुबरंग सुरारंगी और सुनहरा उपाए लसी को शिवलंग पर चढ़ाने से लव लाइफ अच्छी रहती है मीम राशी आज आप सकरात्मक उर्जा से भरे हुए हैं हाला कि आपका उद्देश अच्छा है परंतु आपकी बातों का हर स्थान पर स्वागत नहीं होगा आपको अपनी प्रविक्ति का उप्योग अपने आपको खुशी देने के लिए भी करना चाहिए और आज आप अपने उपर अच्छी खासी रकम खर्च कर सकते हैं जहां तक दूसरों के बारे में आपकी राय का सवाल है अपने उपर थोड़ा सा नियंत्रन रखें क्योंकि आपके कारिकलापों को गलत भी समझा जा सकता है शुब अंक आठ शुब रंकाला और नीला उपाए एक दूध की कटोरी किसी कुट्टे को पिलाएं इससे लव लाइफ में रिलेशन और मस्बूत होंगे मित्रों इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए जाद से जाद शेर कीजिए और कॉमेंट में अपना सुझाव अवश्य दीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद जै श्री राम